देश की राष्ट्रिया राजधानी दिली के सिलमपूरी इलाके से एक दिल दहला देने वाला CCTV फुटेज सामने आया है इस CCTV फुटेज से यह असपष्ट होता है कि राजधानी दिली में बदमासों के होसले किस तरह से बुलंद हैं वीडियो में देखा जा सकता है कि बदमाशों ने दिन दहारे गला दबा कर एक युवक को लूट लिया बदमाशों ने छोड़ा तो युवक तडपता हुआ नाली में जा गिरा जिससे उसके सिर में चोटें आई है युवक किसी तरह नाली से निकला और जखमी हालत में लड़ खड़ाते हुए पुलिस बूथ पर मदद मांगने के लिए पहुँचा आरोप है कि दिल्ली पुलिस नो उसकी मदद करने के बज़ा उसे नसिहत दी कि वह अस्पताल जाकर खुद इलाज करवा ले शिव विहार निवासी रावेंदर सिंग की जेब में पैसा नहीं था वह किसी तरह से जग परवेश चंद अस्पताल पहुँचा और इलाज करवाया उसके बाद सिलमपूर थाने पहुँचा खबर लिखे जाने तक पुलिस उसकी शिकायत दर्ज कर रही थी वारदात सिसी टीवी कैमरे में कैद हो गई है फुटेज में ये भी दिख रहा है कि वारदात के वक्त मौके पर कई लोग मौजूद है वह वारदात होते हुए देख रहे हैं लेकिन प्लिद की मदद के लिए कोई आगे नहीं आया पुलिस का कहना है कि एक बदमाश की पहचान कर ली गई है जल्द ही उसे गिरफतार कर लिया जाएगा